मुंबई इंडियंस में होगी रविंद्र Jadeja की एंट्री। क्या बदलने वाले हैं अपनी आईपीएल की टीम? ये बात हम नहीं कह रहे हैं, ये बात सोशल मीडिया पे इस समय ट्रेंड की जा रही है। ट्विटर पे इस बात का कहीं ना कहीं सैलाब सा आ गया है। क्या इसके पीछे की सारी कहानी वो आपको बताएंगे इस वीडियो में। चेन्नई सुपर किंग्स का इस साल का आईपीएल का परफॉर्मेंस हम सभी ने देखा, जहां 10 टीमों में से सेकंड लास्ट पर रही चेन्नई सुपर किंग्स की टीम। आईपीएल शुरू होने से चंद दिन पहले ही महेंद्र सिंह धोनी ने कप्तानी थमा दी रविंद्र Jadeja को, और वो कप्तानी का मंजर हम सभी ने देखा कि पहले आठ मुकाबले जो रविंद्र Jadeja ने बतौर कैप्टन खेले, उसमें से सिर्फ दो मुकाबले Jadeja मुश्किल से जीत पाए। सिर्फ कप्तानी खराब नहीं रही रविंद्र Jadeja की, बल्कि उनका परफॉर्मेंस बल्ले के साथ, गेंद के साथ और खासकर बतौर फील्डर जो उनकी स्पेशलिटी मानी जाती है, उसके अंदर भी रविंद्र Jadeja का performance up to the mark नहीं था। आईपीएल तो गुजर गया, लेकिन आईपीएल के बाद Jadeja और चेन्नई सुपर किंग्स के रिश्तों में कहीं ना कहीं खटास पैदा होती हमें दिखी, जहां सबसे पहले चेन्नई सुपर किंग्स के इंस्टाग्राम हैंडल से रविंद्र Jadeja को अनफॉलो कर दिया गया और उसके बाद हमने देखा रविंद्र Jadeja ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से चेन्नई सुपर किंग्स से जुड़ी हर एक पोस्ट को डिलीट कर दिया, जो कहीं ना कहीं ये बात साफ थी कि रविंद्र Jadeja और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच में चीजें कुछ ठीक नहीं चल रही हैं। उसके बाद जरूर चेन्नई सुपर किंग्स की मैनेजमेंट ने अपने बयान दिए कि चीजें ठीक चल रही हैं, लेकिन उसके बाद अगर सूत्रों के हवाले से बात मानी जाए, जिस तरह आप इस समय मेरे पीछे ट्वीट्स देख सकते हैं, काफी ज्यादा लोग ट्विटर पे इस बात की आलोचना करने लग गए हैं कि मुंबई इंडियंस की टीम अब हार्दिक पांड्या की रिप्लेसमेंट के तौर पे इंटरेस्टेड है टीम में लाने के लिए रविंद्र Jadeja को। और उसके बाद रविंद्र Jadeja ने नीली जर्सी के अंदर एक फोटो डाला अपने सोशल मीडिया हैंडल्स पे, फिर से उसके बाद जिसके रिप्लाईज में लोग इस बात की चर्चा करने लग गए कि अब रविंद्र Jadeja मुंबई इंडियंस में आने वाले हैं। अगर Jadeja चेंज कर लेते हैं अपनी टीम, मुंबई इंडियंस की टीम में हो जाते हैं शामिल, तो जरूर मुंबई इंडियंस की टीम दूसरी तरफ से काफी ज्यादा सॉलिड हो जाएगी, क्योंकि आपके पास जसप्रीत बुमराह हैं, अगले साल जोफ्रा आर्चर भी फिट हो जाएंगे और उसके अंदर अगर लग जाता रविंद्र Jadeja का तड़का, तो जो एक स्पिनर की कमी महसूस हुई मुंबई इंडियंस को इस सीजन में, वो हो जाएगी पूरी। लेकिन सबसे बड़ी बात यहां पर नाता टूट जाएगा धोनी का और Jadeja का, जो 12 साल से बना हुआ आ रहा है, क्योंकि 2011 से लेके 2022 अभी तक तो खेले हैं रविंद्र Jadeja चेन्नई सुपर किंग्स के लिए। अगर ट्विटर की बातों को माना जाए, अगर Jadeja टीम चेंज कर लें तो क्या होगा चेन्नई सुपर किंग्स का हाल, वो आप बताइए हमें कमेंट सेक्शंस में, दीजिए अपनी राय और साथ ही में सब्सक्राइब कर दीजिए हमें यूट्यूब पे, फॉलो कर लीजिए फेसबुक पे, जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट, वो भी सबसे पहले।